बैंक में FD कराना सब चाहते हैं लेकिन जब देखते हैं rate of interest केवल 6% और 7% मिल रहे हैं तो हम पीशे अड़ जाते हैं और investment का कोई और तरीका अपना लेते हैं मेरे नाम है गुरभारदवाच और अपने इस चैनल पर आपको finance और banking से related support प्रोवाइड के जाता है tips provide के जाते हैं आज मैं आपको एक ऐसा application बताने वाला हूँ जो की एक third party application है जहां पर सारी details है सभी bank होगी यहां पर आप compare कर सकते हो अपने लिए best FD rates यहां पर आपको couple of seconds में पता लग जाएगा कि आपको कितने की FD करानी है और उस पर higher return कहां मिलेगा जी हां 9.05, 9.10, 9.15 तक का भी यहां पर rate of interest, annual returns आपको देखने को मिल जाते हैं so मैं तो यही recommend करूँगा कि आप इस app से एक बार compare करके देख लो अगर आप FD कराना चाहते हो investment के कहीं सारे तरीके होते हैं कुछ secure तरीके होते हैं और कुछ ऐस तरीके होते हैं जो कि आपका risky तरीके होते हैं उसमें chances return जितना जादा risk होगा उतने जादा ROI यानि कि return of investment ज्यादा होगा लेकिन बड़े पुजूद भी कहा चुके हैं और FD fixed deposit हमेंसा सी सतावा रहा है कहते हैं कि अगर आपकी 10 रुपे की income है यानि कि 10 रुपे आपकी saving है तो 10 में से कम से कम बहुत सिंपल सा formula आपको में बताता हूँ पहले एज 100 उमर 100 साल की होती थी अब एज 80 की होने लगी तो एक नुमाल लगा जाता है कि जितनी 100 मेंसे आप अपनी एज घटा दो जो भी बचा है ठीक है उतना पैसा आपको FD में रखना चाहिए मनला फिक्स deposit में रखना चाहिए मालीजा आपके पास 100 उपए है और आपकी यह जभी 50 साल है या 45 साल है तो घटाएंगे तो 55 आएगा यानि कि उस 100 उपए में से 55 उपए आपको FD में रखने चाहिए बागी 45 आप रिसकी जगह पर इंवेस्ट कर सकते हैं तो जितनी कम उमर है आपकी उतना अधा आप यहा कौन सा अप्लिकेशन है कैसे आप यहां पर जो है जा सकते हो एप का लिंक मैं आपको डिस्किशन में दे दूंगा या आप प्ले स्टोर से चले जाना है आई कैन टेल यू कि यह कोई प्रमोचनल वीडियो नहीं है मैं अपने लिए FD कराने के लिए अप्लिकेशन सर्च कर होगे तो लोगिन करके बस आपको सबसे पहले मोबाइल नंबर वगयरा डाल देना है सिक्योर्टी वर्बस मोबाइल नंबर जीमेल आईडी और आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा ठीक है अब यहां पर यहां पर ऑप्शन आ रहा है इंस्टेंट वि आपको उस पर कλिक गर्ना है सबसे पहले आपको यहां पर चूज करना है कि आपको धी करानी है तो कितनय रूपे की करानी है सबहस को किजिए कि मुझे कितनी थाम्स की करानी है ठीक है अब 10 लाग की आपको FD करानी है आपने यहाँ पर चले गए सिधा-सिधा अब रिजल्ट पे आप चेक करो यहाँ पे उन्होंने आपको ओप्शन दिखा दिये जो जो इस समय हाई रिटन देने वाले हैं दो बैंक है सुर्योदे बैंक और एक आपका शिवालिक बै तो आप देख सकते हो कितना रिटन्स यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है सिम्पल था फंडा है यहाँ पर आप अगर इसमें अप्लाई करना चाहते हो डिटेल पे चाकर चेक भी कर सकते हो कि क्या मुझे क्या के बैनिफिट्स मिल रहे हैं क्योंकि बैंक की अपनी पांच लाग तक आप RBI सबसीटी देखो जितने भी DICGC बैंक से अप्रूवल है RBI की अप्रूवल तो वहां से कराने में क्या रहता है पांच लाग की यहां पर जो है सबसीटी RBI देता है अगर आपको कोई भी मिसैपनी होती है बैंक के साथ 24-7 सपोर्ट अगर आपको करना है तो आप स्टार्ट इंवेस्टिम पर जाके कर सकते हैं दूसरे बैंक पर चेक कर लिते हैं जैसी वाली के अब यह क्या बैनिफिट जेरा है यह सीनर स्टीजन पर 9.05 पांच लाग का यह सेवन डेज यह और भी बैनिफिट से तो आप चाहो जा सकते हो SIPB कर सकते हो यहां पर स्टार्ट SIP पर जाएंगे तो आपका SIPB यहां पर हो जाएगी तो यह तरीका है सिंपल सा आपने लिए बैस्ट FDK रेट चेक करने का क्योंकि जनरली हम करते क्या है कि इतने सूस्त हो जाते हैं कि जिस बैंक में मारा अकाउंट है जहां पर सेविंग में पैसे आते हैं वहीं पर यह MFD करा देते हैं बिना यह जाने कि वह बैंक क्या रेट दे रहा है मोस्ट आप गवर्नमेंट वैंक आपको 6.5 यह मैक्सिम्म 7 यह 7.5 का ही ROI यहनी के इंटरस्ट देते हैं बट आप अगर कंपेर करोगे तो आपने लिए बैस्ट चूज कर सकते हूं ऐसी इंफर्मेटिंग, बैंकिंग और फिनेंस अलेटिक वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लीजे, SBJ मनी को